Vaccine king Adar Poonawalla, Cyrus Poonawalla और उनकी कंपनी SERUM INSTITUTE की मुसीबत बढ़ गई है। नागपुर की एक अदालत ने तीनों पर मानहानि के एक मामले में भारी भरकम जुर्माना लगाया है। इतना ही नहीं, नागपुर की दीवानी न्यायालय में SERUM INSTITUTE और उनके मालिकों पर आपराधिक मुकदमा भी बहलाने का आदेश पारित किया है। पत्रकार और सामाजिक कार्यकर्ता प्रकाश पोहरे ने समाज में मानहानि करने के मामले में ADAR POONAWALA, CYRUS POONAWALA व उनकी कंपनी SERUM INSTITUTE को 10,000 करोड़ रुपए का मानहानि का नोटिस भेजा था। इसका जवाब नहीं देने पर पोहरे ने न्यायालय में दावा दाखिल किया था कि SERUM INSTITUTE 10,000 करोड़ की नुकसान भरपाई दे। याचिका में कहा गया कि कोरोना के समय SERUM INSTITUTE द्वारा बनाई गई वैक्सीन से सैकड़ों लोगों की मौत हुई, जबकि कंपनी ने दावा किया था कि उनकी वैक्सीन सुरक्षित है, जबकि ऐसा नहीं हुआ। इसी के खिलाफ अवेक INDIA movement के वरिष्ठ सदस्य और पत्रकार प्रकाश पोहरे व संगठन के अन्य सदस्यों ने देश भर में जनजागृति अभियान चलाकर कोविशील्ड के दुष्परिणामों को लेकर जनजागृति की थी। इस अभियान के कारण करीब 70 करोड़ से ज्यादा लोगों ने कोरोना वैक्सीन का बूस्टर डोज लेने से मना कर दिया था। इसके बाद देश भर में संगठन के 3000 सदस्यों ने 100 से 1000 करोड़ के नोटिस SERUM INSTITUTE को भेजे थे। अब SERUM INSTITUTE का दावा गलत साबित होने के कारण मुंबई उच्च न्यायालय ने Tiscon reality 2023 SCC online BOM 1154 प्रकरण में आदेश अनुसार अब प्रकाश पोहरे को 10,000 करोड़ रुपए की नुकसान भरपाई मिलना लगभग तय हो गया है। ये जानकारी प्रकाश पोहरे के वकील व इंडियन बार एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीलेश ओझा ने दी। Serum institute India limited, Adar Poonawalla व CYRUS POONAWALA को वरिष्ठ न्यायालय ने जुर्माना भरने के साथ साथ फ्रॉड भी घोषित किया है। ब्यूरो रिपोर्ट, आज की खबर।